जय हिंद दोस्तों, कैसे आप लोग और कैसी चल रही है आपकी स्टडी। दोस्तों मैं जानता हूं कि आप लोगों का पेपर बहुत ज्यादा नजदीक आ चुका है और इसमें आप लोगों का चिंता और ज्यादा बढ़ चुका है। देखिए मैं माफी चाहता हूं क्योंकि दो दिन से वीडियो चैनल पर नहीं आ रहा था। मैंने बताया भी है कमेंट करके कि कुछ घर की स्थिति खराब होने के कारण वीडियो मैं अपलोड नहीं कर पा रहा था, ठीक है। लेकिन भैया अब, अब सब कुछ सेटल हो गया है और आज से ही, आज तो शाम को सात बजे वीडियो ये आ गया, कल से दोपहर में ग्यारह बजे, शाम को छह बजे और शाम को फिर से सात बजे तीन तीन वीडियो आपको देखने के लिए मिलेगा चैनल पर। और मेरा गारंटी है कि मैं डेली तीन तीन वीडियो दूंगा, ठीक है। और एक बच्चा कमेंट कर रहा है कि सर मुझे मैथ का वीडियो दीजिए, तो देखिए मैं मैथ का वीडियो बहुत जल्द लाने वाला हूं क्योंकि मैथ की मैं तैयारी कर रहा हूं, ठीक है, कुछ बड़ा करने की। तो आप लोग सब्र रखिए, सब कुछ मिलेगा मेरे भाई। मैं गारंटी देता हूं कि एग्जाम से पहले आप लोगों का तैयारी मैं करा दूंगा, ठीक है। और जो मैं कराऊंगा वो हंड्रेड परसेंट आपके पेपर में आएगा, ठीक है। चलिए देखिए आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि यदि आपके पेपर में पत्र लिखने के लिए आता है तो आप कैसे लिखेंगे। आता है क्या भैया? आएगा, हंड्रेड परसेंट आएगा भैया पेपर में पत्र लिखने के लिए, ठीक है। देखिए मैं आपको बता देता हूं कौन कौन से इंपॉर्टेंट पत्र है, उनको तैयार कर लीजिएगा। एक तो आप गांव या मोहल्ले की सफाई के लिए तैयार कर लीजिएगा, ठीक है। और दूसरा आप ऋण प्राप्ति के लिए आवेदन पत्र तैयार कर लीजिएगा, बैंक से ऋण प्राप्ति। बस ये दो तैयार कर लीजिए मेरे भाई, और इससे बाहर आपका बिल्कुल नहीं जाएगा, ये मेरी गारंटी है, ठीक है। बच्चों तो तैयार कर लेते हैं, पेपर में जाके लिख के भी आ जाते हैं, लेकिन उनको पूरा छह नंबर नहीं मिलता है। इसका कारण क्या है कि आप तो तैयार करके गए लेकिन जैसे लिखना था आपने नहीं लिखा, ठीक है। तो कैसे लिखना है पेपर में, आज की इस वीडियो में आपको मैं बताऊंगा, ठीक है। और एक खुशखबरी और भी है कि आपके इस वीडियो से दो चीज होगा। एक तो आपको मालूम ये चल जाएगा कि पेपर में लिखकर कैसे आना है, और दूसरा बात ये मालूम चल जाएगा भैया ऋण प्राप्ति हेतु आवेदन पत्र आपको लिखने आ जाएगा, ठीक है। चलिए अब आपको मैं शुरुआत करता हूं। वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। देखिए आपके पेपर में अगर ऋण प्राप्ति के लिए या कोई भी लेटर आता है तो सेम ऐसा ही आपको लिखना है, ठीक है। कहां कहां चेंजिंग होगा वो भी मैं बताऊंगा, कौन कौन से शब्द को किस किस कलर के पेन से लिखना है वो भी मैं बताऊंगा, ठीक है। आपको ऊपर यहां पर ब्लैक पेन से हेडिंग डाल देना है आवेदन पत्र, ठीक है। उसके बाद जो यहां पर विषय लिखे हो इसे भी आप ब्लैक पेन से ऊपर में डाल दीजिएगा, ऋण प्राप्ति हेतु आवेदन पत्र, बस इतना कर देंगे। उसके बाद आप ब्लू पेन से ब्लू पेन उठाएंगे पत्र लिखने के लिए, आप हर शब्द ब्लू पेन से लिखेंगे। ये नहीं कि विषय ब्लैक पेन से, सेवा में ब्लैक पेन से, नहीं, आपको सब चीज ब्लू पेन से लिखना है। एक बात याद रखिएगा, कुछ बच्चों को मैं देखता हूं सजाने के लिए ये विषय ले लेते हैं ब्लैक पेन, सेवा में ब्लैक पेन, महोदय ब्लैक पेन, नहीं, आपको हर एक शब्द कहां लेना है, ब्लू पेन से लेना है, ठीक है। चलिए आपको लिख देना है सेवा में। सेवा में लिखने के बाद एक कोमा डाल देना, ये सबको मालूम है। फिर उसका एक लाइन छोड़ के जहां पे मैं खत्म हुआ ना वहीं से आप शाखा प्रबंधक लिख देंगे, ठीक है। सेम यही लिख के आना है भैया, देख लो यही शब्द लिख के आना है अगर ऋण प्राप्ति के लिए आप अगर आप लिख रहे हो तो, ठीक है। फिर जहां शाखा प्रबंधक लिखे हो ना उसके नीचे जहां से शाखा शुरू किए ना वहीं से भारतीय स्टेट बैंक बलिया, आप कोई भी बैंक का नाम डाल सकते हैं, यहां पर अपना आप गांव का नाम, शहर का नाम डाल सकते हैं, ठीक है। इतना करने के बाद आपको एक लाइन स्किप कर देना है, एक लाइन को छोड़ देना है। उसके बाद विषय लिखना है, ब्लू पेन से लिखना है, ठीक है। विषय लिखने के बाद आप लिख देंगे जिस टॉपिक पे लिख रहे हैं, यदि गांव और मोहल्ले की सफाई हेतु लिख रहे हैं तो लिख देंगे आप कि गांव की सफाई हेतु आवेदन पत्र, ऋण प्राप्ति हेतु आवेदन पत्र, ऐसे मैंने लिख दिया। फिर से आपको एक लाइन और छोड़ना है, ये नहीं कि इसके बाद एक लाइन छोड़ के विषय लिखे, विषय के लाइन छोड़ के हम नहीं लिखेंगे, नहीं, आप इसके बाद लाइन छोड़ के विषय लिखिए और विषय लिखने के बाद एक लाइन और छोड़ के तब आप महोदय लिखिए, ठीक है। चलिए महोदय लिख दिए है। महोदय लिखने के बाद यहाँ पर एक और आपको कोमा दे देना है, फिर लाइन छोड़ना है वहीं से, और जहां से आपका महोदय खत्म हुआ है वहीं से आपको स्टार्ट करना है। और एक बात मैं पॉइंट करके आपको बता दूं, यहाँ पर ध्यान से सुनना, ठीक है। यहां से अब स्टार्ट करोगे ना आप तो याद रखना, ये देख रहे हो मैंने बराबर में मैंने लिखा है, ये नहीं कि ये लाइन यहां तक है तो ये लाइन यहीं तक है, यहाँ लाइन यहां तक, नहीं, आपको एकदम इसको बराबर में लेके चलना है, ठीक है। इधर तो कोई प्रॉब्लम नहीं है, लेकिन इधर एकदम बराबर होना चाहिए, याद रखिएगा, बहुत अच्छा लगता है। अच्छा क्या भैया, यही आवेदन पत्र लिखने का रूल है, यही नियम है, ठीक है। चलिए लिखेंगे क्या क्या वो ध्यान दीजिए। सविनय निवेदन है कि मैंने वर्ष दो हज़ार अठारह में इलाहाबाद विश्वविद्यालय से बी एस ई सी प्रथम श्रेणी में उत्तीर्ण की है, बस, लेकिन अब तक मुझे कोई भी रोजगार नहीं मिला है, ठीक है। एक बात याद रखिएगा, ऋण प्राप्ति के लिए आ रहा है ना, तो भैया आप सविनय निवेदन है यहाँ पर तो किसी भी आवेदन पत्र में लिखना है, ठीक है। फिर यहाँ पर आप यहाँ पर वर्ष चेंज कर सकते हैं, स्कूल का नाम चेंज कर सकते हैं, यहाँ पर आपका जो डिग्री है वो चेंज कर सकते हैं, ठीक है। फिर यहाँ से लेकिन से यहाँ से जहाँ से लेकिन से मैं स्टार्ट कर रहा हूँ, यहाँ बीच में आप अपना जो आपका जो कारण है ऋण लेने के लिए वो अपने से आप लिख सकते हैं, ठीक है। इसमें आप चेंजिंग कर सकते हैं। जैसे कि मैंने लिखा है कि लेकिन अब तक मुझे कोई भी रोजगार नहीं मिला, मुझे पता चला है कि विभिन्न रोज विभिन्न विभिन्न योजनाओं के अंतर्गत आपका बैंक बेरोजगार युवकों को एक लाख रुपया तक ऋण प्रदान कर रहा है, अतः आवश्यक आवश्यक दस्तावेज भरवाकर मुझे भी एक लाख रुपया का ऋण प्रदान करने की महान कृपा करें ताकि हम अपना कोई व्यवसाय प्रारंभ कर सके। यहाँ पर आप बहुत कुछ लिख सकते हैं, आप इसको बड़ा भी कर सकते हैं। जैसे आप लिख सकते हैं कि मैंने ये पढ़ा है, दो हज़ार अठारह में मैंने उत्तीर्ण किया। इतना लिखने के बाद आप लिखेंगे कि मैं एक बहुत गरीब फैमिली से बिलोंग करता हूं, मेरा पूरी मेरा पूरा परिवार का खर्च मेरे ऊपर है, लेकिन मैं एक बेरोजगार छात्र हूं और उसके कारण मेरे घर में बहुत ज़्यादा दिक्कत है, बहुत ज़्यादा परेशानियां आ रही हैं और मुझे कहीं भी काम नहीं मिल रहा है, मैं बेरोजगार युवक हूं, ठीक है। मुझे रोजगार पाने के लिए मुझे एक आ, मुझे एक व्यवसाय आरंभ करने के लिए मुझे कुछ पैसों पैसों की ज़रूरत है, ठीक है। और इसी के लिए मैं इस आवेदन पत्र को आप तक पहुंचाना चाहता हूं। कृपा करके आप आवश्यक दस्तावेज भरवा कर जो आपके अंतर्गत जितने भी मूल्य है, जो अधिकतम मूल्य है उसे मुझे प्रदान करे, और ये अगर ये प्रदान करे और लास्ट में लिख दीजिएगा ये आपकी महान कृपा होगी, ठीक है। और आगे लास्ट में लिख दीजिएगा ताकि हम अपना कोई व्यवसाय प्रारंभ कर सके, बस इतना लिख दीजिएगा। लिखने के बाद दिनांक यहाँ पर लिख के आप दिनांक लिख दीजिएगा, ठीक है। यहाँ पर आप भवदीय लिख दीजिएगा या प्रार्थी लिख दीजिएगा, ठीक है। क ख ग घ लिखना है, नाम नहीं लिखना है, याद रखना अपना नाम पेपर में कहीं भी नहीं लिखना है, कहीं पर भी नहीं अपना नाम लिखना है, ठीक है। यहाँ पर नाम लिखा जाता है लेकिन यहाँ पर क ख ग घ आपको पेपर में लिख कर आना है, ठीक है। फिर यहाँ पर आप सात बार बलिया जो भी आपके गाँव का नाम है वो आप यहाँ पर लिख दीजिएगा, ठीक है। और दिनांक, बच्चे को डाउट रहता है कि सर हम दिनांक कौन सा लिखेंगे, सर हम तारीख कौन सा लिखेंगे। देखिए मेरे भाई, आपको तारीख वही लिखना है जिस दिन आपका पेपर है, ठीक है। जैसे मान लो तुम्हारा बाईस तारीख को पेपर है, बाईस फरवरी दो हज़ार चौबीस को, तो यहाँ पर तुम बाईस फरवरी दो हज़ार चौबीस लिख दो, बाईस मार्च को बाईस मार्च लिख दो, सोलह मार्च को सोलह मार्च को लिख दो, यानी जिस दिन पेपर होगा उसी दिन का तुम डेट डाल देना, ठीक है। चलिए, तो आपको मालूम चल गया होगा कि पेपर में आवेदन पत्र को कैसे लिखा जाता है। अगर ऐसे आप लिख के आएंगे ना तो मेरा गारंटी है भैया कि आपका एक नंबर नहीं कटेगा। कितना भी कंजूस टीचर आपका चेक करता हो पेपर, आपका एक नंबर नहीं कटेगा, वो दे देगा, ठीक है। तो आज का वीडियो कैसा लगा कमेंट करके बताइएगा, और टेंशन मत लीजिए, कल से आप लोगों को वीडियो बढ़िया से मिलेगा। और मैथ का जो वीडियो जो बच्चा बार बार कमेंट कर रहा है, मैं इसलिए बोल रहा हूं ना कि वो बार बार कमेंट कर रहा है, ठीक है। तो मैं आपको बता देता हूं, कृष्णा कुछ ऐसे ही करके उसका नाम है, तो मैं आपको बता देता हूं कि टेंशन आप मत लीजिए, मैथ का मैं वीडियो बहुत जल्द लेके आने वाला हूं। और एक बात याद रखिएगा, जिस दिन से मैथ का वीडियो अपलोड करने लगूंगा ना, उस दिन से डेली मैं मैथ का वीडियो दूंगा। इस तरह है भैया मैथ, मैं खुद मैथ से पढ़ा हुआ छात्र हूं, ठीक है। मैं बायोलॉजी नहीं लिया हूं, इसलिए आप चैनल पर देखना बायोलॉजी में बहुत कम पढ़ाता हूं। मैं मैथ का छात्र हूं, इसलिए जब मैथ का वीडियो अपलोड करूंगा ना मेरे भाई, तो मैथ का ही करता रहूंगा, ठीक है। ये नहीं कि फिजिक्स का मैं छोड़ दूंगा, सब पढ़ाऊंगा, ठीक है। चलिए, अपने मित्रों के पास ये वीडियो शेयर करके उनको भी बता दीजिए कि Deva Sir classes channel पर एकदम बेहतरीन, बिल्कुल फ्री में घर बैठे कम समय में अच्छी तैयारी कराई जा रही है, ठीक है। चलिए मिलते हैं अगली वीडियो में। जय हिंद, जय भारत।